Use of may लोग यहाँ से शुरू करते हैं, जैसे कि यूज ऑफ मे, हमने वुड से शुरू किया कि वुड सबसे ज्यादा टेक्निकल है, सबसे ज्यादा डिफिकल्ट इसमें वुड है क्योंकि यूजेस ज्यादा है। मे का तो आपने अक्सर सुना है, may is use to seek और take permission from elder seniors in a formal way. औपचारिक तरीके से परमिशन लेने के लिए मे का प्रयोग करते हैं, चाहे सीनियर से लेनी हो चाहे बड़ों से लेनी हो, औपचारिक तरीके से, जहां थोड़ा सा औपचारिकता की जरूरत है। जैसे आप पूछते हैं may I come in sir, may I come in ma'am, मैं अंदर आ जाऊं ma'am. May I go to the washroom, जैसे बच्चे क्लासरूम में पूछते हैं मैं वॉशरूम चला जाऊं या चली जाऊं। May I go home now, अगर आप कहें तो मैं अब घर चला जाऊं। May I use your pen, क्या मैं आपका पेन यूज कर सकता हूं। May use to grant या गिव परमिशन, अगर फॉर्मल वे में किसी ने आपसे परमिशन मांगी है तो फॉर्मल वे में परमिशन देने के लिए भी मे का प्रयोग होगा। जैसे कि पहले sentence may I come in sir, जैसे क्वेश्चन किया, आंसर आया यस you may. अगर परमिशन देनी है तो यस you may, पूरा सेंटेंस है yes you may come in, लेकिन स्पोकन English में इतना ही बोलते हैं, यस यस बोल दिया तो भी सफिशिएंट है, you may बोल दिया तो भी, और मे कम इन बोल दिया तो भी, तीनों सेंटेंस सही है। तीन सेंटेंस है, यस यस, क्योंकि yes no answer type question, yes you may थोड़ा सा आगे हो गया, yes you may come in ये थोड़ा सा इंडियन हो गया। May we go home now, अगर आप कहें तो हम अब घर चले जाएं। नो you may not, पूरा सेंटेंस है no you may not go home now, अभी नहीं जा सकते, अभी और काम बाकी। May I open the window, थोड़ा सफोकेशन हो रही है, अगर आप कहें तो मैं खिड़कियां खोल दूं। नो प्लीज, रहने दो, खिड़कियां रहने दो। नो प्लीज भी कह सकते हैं, नो you may not भी कह सकते हैं, ये उससे भी स्टैंडर्ड की English है, नो प्लीज रहने दो। सेकंड यूज देखिए, may is use to show strong possibility of an incident, किसी कार्य के घटना के घटने की स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी के लिए मे का प्रयोग करते हैं। ये मैंने सेंटेंस आपके सामने लगाया है, he is very ill, इसकी जरूरत नहीं है। अगर हम सिंपल ये भी कहते हैं ही मे डाई, इसका मतलब है उसके मरने के 99% चांसेस हैं। कितने percent? 99। He hasn't touch his course, उसने अपना कोर्स को छुआ भी नहीं है। ही मे फेल, हो सकता है वो फेल हो जाए, वो फेल होगा। It is cloudy, बादल घने आए हुए हैं, बा-, बादल घने आए हुए घिरे हुए हैं। The sky is overcast with clouds, और ऊपर से तेज हवाएं चल रही हैं, बादल गरज रहे हैं। It may rain, बारिश हो सकती है। May is use to show purpose in present tense, may का प्रयोग प्रेजेंट टेंस में पर्पस को व्यक्त करने के लिए किया जाता है। We go to school, जैसे कि हम स्कूल जाते हैं, so that we may learn, ताकि हम सीख सकें। We take exercise, इसको हम ये भी कह सकते हैं we go to school to learn, we go to school to learn.
We take exercise, हम व्यायाम करते हैं so that we may keep fit, ताकि हम स्वस्थ रह सके। हम व्यायाम करते हैं ताकि हम स्वस्थ रह सके, या we take exercise to be fit या to keep fit. We work so that we may earn, हम कार्य करते हैं ताकि हम पैसा कमा सकें। He saves money so that he may survive, वो पैसा बचाता है ताकि वो सर्वाइव कर सके, अर्थात जीवित रह सके, अपना गुजर बसर कर सके। Next use is to bless somebody, ये ऑप्टेटिव सेंटेंस है, इसमें टू ब्लेस समबडी, किसी को आशीर्वाद देने के लिए भी हम, ब्लेस होता है आशीर्वाद देना। मे यू लिव लॉन्ग, अक्सर आपने सुना होगा, आप ईश्वर आपको चिरंजीवी करे, अर्थात आप लंबे समय तक जिए। May God bless you with a long life, ये भी ठीक है। May you live long, may God bless you with a long life, और ए लॉन्ग लाइफ को एक सिंगल वर्ड में लॉन्जेविटी कहते हैं, longevity, longevity. May our country progress by leaps and bounds, ईश्वर करे कि हमारा देश दिन दोगुनी रात चौगुनी उन्नति करे, अर्थात फास्ट, बहुत फास्ट, रैपिड प्रोग्रेस हो। May you shine in your life, may you shine, आप लाइफ में शाइन करें अर्थात प्रोग्रेस करें, शाइन मतलब progress. May you live a happy, healthy and prosperous life, ईश्वर आपको एक हैप्पी मीन्स खुश, हेल्थी मीन्स स्वस्थ और खुशहाल, प्रोस्परस मीन्स फ्लरिशिंग, जिसमें आप खूब धन दौलत कमाएं। ये एक सिंपल सा यूज है नया आपके लिए, गॉड स्पीड वाला। गॉड स्पीड का मतलब है may your journey be happy and comfortable. जब कोई यात्रा के लिए निकलता है, प्रस्थान करता है, निकल रहा होता है, तो बोलते हैं गॉड स्पीड। गॉड स्पीड मतलब ईश्वर आपकी यात्रा को मंगलमय करे, ईश्वर आपकी यात्रा को, जैसे कि बस में लिखा रहता है, ट्रेन में भी लिखा रहता है, God speed, may your journey be happy and comfortable, आपकी जर्नी हैप्पी भी हो और कंफर्टेबल हो। अब ये देखिए, हम ऐसे बोलते हैं good morning, good evening, good night, ma'am, sir, respected sir. All the aforementioned, aforementioned होता है अबो सेड, ऊपर जो कहे गए, ऊपर जिनका वर्णन किया गया है, ऊपर लिखे हुए सभी वाक्य मस्ट बिगिन विद मे, हालांकि इनकी शुरुआत मे से होनी चाहिए, बट इन कॉन्वर्सेशन और स्पोकन English माय डियर, लेकिन कॉन्वर्सेशन के अंदर या स्पोकन English के अंदर मे का यूज नहीं करते। वी डोंट यूज मे, हम मे का यूज नहीं करते। द कंप्लीट सेंटेंसेस आर, वास्तव में कंप्लीट सेंटेंसेस क्या है, may you have a good morning sir, आपकी मॉर्निंग ईश्वर करे अच्छी जाए, और we pray to God, बिल्कुल सिंपल English में ये है ऑप्टेटिव सेंटेंस, वो है स्पोकन English का sentence, good morning, good evening, good night, ये है इसका एग्जैक्ट ऑप्टेटिव सेंटेंस। और इसका सिंपल असर्टिव सेंटेंस में बदल के क्या हो जाएगा, वी प्रे टू गॉड, हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं that your morning should be good, कि वो आपकी मॉर्निंग को अच्छा बनाए, सुखद बनाए। May is used To curse somebody, may का प्रयोग किसी को अभिश्राप देने के लिए, जैसे आशीर्वाद दे सकते हैं उसी तरह से अभिश्राप भी दे सकते हैं। मे सी फेल, जैसे कि ईश्वर करे वो फेल हो जाए। May they lose the match, ऐसा हो कि वो मैच हार जाए, ईश्वर उनको मैच हरा दे। May our enemy be killed, हमारे दुश्मन समाप्त हो जाएं, मारे जाएं। May ghost attack their home, कोई हमारा दुश्मन है, हम उनके लिए कह रहे हैं उनके घर में भूत घुस जाए, भूत हमला कर दे। May a monster suck their blood, उनका खून शैतान पी जाए, खून ही ना बचे उनमें। Maybe is use in the sense of perhaps, maybe का मतलब परहैप्स के सेंस में भी यूज होता है किसी चीज की पॉसिबिलिटी को व्यक्त करने के लिए। जैसे you may be right but I don't doubt, but I doubt, आप हो सकता है बिल्कुल सही कह रहे हो लेकिन मेरे को डाउट है। It may be so, it may be true, हो सकता है ये सत्य हो, बट I don't know, मुझे नहीं पता, या I don't agree, मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ। अगर मे बी दोनों इकट्ठे करके लिखेंगे इसका मतलब होता है परहैप्स, ये एक एडवर्ब है। Maybe is use in the sense of perhaps, perhaps के सेंस में मे बी का यूज करते हैं। Here maybe is not use as an modal, as a modal auxiliary के रूप में ये यूज नहीं हुआ यहाँ पे, बट एज एन एडवर्ब, बल्कि एक एडवर्ब के रूप में यूज हुआ है। जैसे कि maybe he won't come tomorrow, हो सकता है वो कल ना आए। मे बी मीन संभवतः, possibly, perhaps. Maybe they will win the match, perhaps they may win the match, हो सकता है वो मैच जीत जाए। Maybe this war will turn into a world war, हो सकता है ये संभवतः या शायद ये वार एक वर्ल्ड वार में बदल सकती है। अब आते हैं यूज ऑफ might पे। might का क्या प्रयोग है? might का एक मीनिंग तो होता है ताकत, might is right, जिसकी लाठी उसकी भैंस, ये कहावत है। ये लेकिन मॉडल नहीं है, ये might ताकत, स्ट्रेंथ, नाउन है। हमें करना है as a modal use. Might is the past tense of may, ये तो आपने जाना ही होगा। मे को पास्ट टेंस में सीक्वेंस ऑफ टेंस के जब सेंटेंसेस बनाते हैं एडवांस लेवल पे, सीक्वेंस ऑफ टेंस, अगर पहला प्रिंसिपल क्लॉज पास्ट टेंस में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज भी पास्ट टेंस में संभवतः कई मोस्ट ऑफ द केसेस में कन्वर्ट हो जाती है। जैसे ये है, ये भी सीक्वेंस ऑफ टेंस का ही पार्ट है। He said to the teacher, उसने टीचर को कहा, may I come in ma'am, क्या मैं अंदर आ जाऊं? इसको बदल के नरेशन में कैसे बदलते हैं? He asked the teacher respectfully if he might come in, उसने टीचर से आदरपूर्वक पूछा कि क्या वो अंदर आ सकता था। द फार्मर सेड, फार्मर्स ने कहा, it may rain, कि बारिश हो सकती है। फार्मर्स ने कहा कि बारिश हो सकती है, बादल गरज रहे थे। The farmer said that it might rain. Past tense of may is might. जहां जहां प्रेजेंट टेंस में मे आएगा वहां पे पास्ट टेंस होते ही might हो जाएगा। You went to Agra या ही वेंट टू आगरा, आप आगरा गए, so that you might visit the Taj, ताकि आप ताजमहल देख सकते, ताजमहल घूम के आ सकते। दे वर्क हार्ड, उन्होंने परिश्रम किया, so that they might show good results, ताकि वो अच्छे रिजल्ट्स दिखा सकते। Might is use to show remote possibility. Might का एक यूज कम संभावना को व्यक्त करने के लिए भी होता है। कम संभावना मतलब 99% चांस नहीं है, लेकिन फिर भी आप क्यों अपने मुंह से बुराई मोल लेंगे, इसलिए आपने might लगा दिया। ही might पास का मतलब है वो 100% फेल होगा। पास हो भी सकता है, कोई चमत्कार हो जाए, किसी की आंखों पे पट्टी बंध रही हो तो उसको पास कर दे। You might become the prime minister of India, बन भी सकते हैं आप प्राइम मिनिस्टर, आजकल कुछ भी हो सकता है। ही might कम, आ भी सकता है, आएगा नहीं वैसे, आ भी सकता है। एनीथिंग might हैपन, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। Might is used to seek permission with great hesitation. जब बहुत बड़े सीनियर लोगों के साथ या बहुत हाई रैंक के व्यक्ति के साथ आप बात कर रहे हैं और आप अपना सुझाव, एक तुच्छ सा, छोटा सा, हल्का सा सुझाव देना चाहते हैं, जैसे किसको कहते हैं ना, जैसे छोटा मुंह बड़ी बात, तो वहां पे हेजिटेशन, झिझकते हुए जब आप किसी से परमिशन मांगते हैं तो might का यूज करते हैं, specially in the company of very seniors और person of very high designation. Designation होता है पोस्ट, बहुत हाई पोस्ट के व्यक्ति। जैसे might I say something sir, क्या मैं भी कुछ कहूं sir. Might I add something to your suggestion, अगर इजाजत हो तो मैं भी आपके सुझाव में कुछ ऐड करना चाहता हूँ। Might we discuss this later on, क्या हम इस बात को बाद में डिस्कस कर सकते हैं। Might is used with have been plus third form with specific sentences of evil happening और फेट। अगर जैसे कहते हैं ना, ईश्वर ना करे, या might का use have plus third form के साथ किया जाता है जब किसी बुरी घटना के होने का या ना होने का हम इच्छा व्यक्त करें। जैसे मान लीजिए कि किसी का एक्सीडेंट हो गया और उसको चोट लग गई, हम क्या कहेंगे, it might have been worse, बेटे बच गया, इससे भी खराब हो सकता था। It might have been worse, ये तो कुछ भी नहीं हुआ, पता नहीं क्या क्या हो सकता था। ही might have died, मर भी तो सकता था, अभी तो उसको चोट ही लगी है सिर्फ। They might have, might not have survive, वो बच गए। जैसे टाइटैनिक में बहुत से लोग डूब गए और वो बच ना भी बचते, क्या पता कितने डूब गए, तो वो बच गए, अच्छी बात है। 1500 डूब गए, 700 बचे, तो हो सकता है ये भी ना बचते। We might have lost this final match, हम ये फाइनल मैच हार भी सकते थे, कोई बड़ी बात नहीं है।